हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब। आज मैं क्लास ट्वेल्व का इलेक्ट्रोस्टैटिक्स शुरू करने जा रहा हूँ और मैं बहुत बेसिक से लेकर के चलूँगा आप लोगों को इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, और बहुत हाई लेवल तक पढ़ाऊँगा, जेईई मेन लेवल तक पढ़ाऊँगा आपको, ठीक है। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में मैं आपको क्लास ट्वेल्व का है ये, और ये BOARD EXAM के लिए महत्वपूर्ण है, तो मैं उस टाइप से नहीं बताऊंगा जिस टाइप से कोचिंगों में बताया जाता है कि वैद्युत आवेश किसे कहा जाता है। तो बोला जाता है कि आज से लगभग, उसका इतिहास बोला जाता है कि आज से लगभग पच्चीस सौ वर्ष पूर्व दार्शनिक थेल्स ने क्या करा, अंबर को रेशे से रगड़ा और रगड़ने पर उसे ये पता चला कि उसको हल्के हल्के, ठीक है, हल्के हल्के वस्तुओं को अपने ओर आकर्षित करने की क्षमता उत्पन्न हो जाती है। तो ये सारी चीज़ें जो होती है ना, ये चीज़ें मैं नहीं पढ़ाऊँगा। मैं वो चीज़ें पढ़ाऊँगा जहाँ से क्वेश्चन बनता है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में हो या फिर BOARD EXAM में हो या फिर किसी भी कहीं पर भी किसी भी PHYSICS का नॉलेज की बात हो, तो मैं वो चीज़ें मैं आपको दूंगा इस चैप्टर में, ठीक है। यहाँ तक कि मैं क्लास ट्वेल्व का शुरू से लेकर के अंत तक मैं आपको पढ़ाऊँगा, ठीक है। और सिलेबस आपका बहुत जल्द ख़त्म होगा। डेली एक चैप्टर मैं आप लोगों को पढ़ाऊँगा, उसका क्वेश्चन भी कराऊँगा, थ्योरी न्यूमेरिकल तो होगा ही, और इसके बाद आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी होगा। जैसे जैसे मैं कवर करूँगा वैसे वैसे आप लगातार पढ़ते रहिएगा, ठीक है। तो ये मेरा फर्स्ट लेक्चर है विद्युत आवेश। यहाँ पर मैं इलेक्ट्रोस्टैटिक्स की बात करूँगा। देख रहे होंगे आप ऊपर में लिखा है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, चैप्टर वन है ये, ठीक है, BOARD EXAM का चैप्टर वन है। तो वैद्युत आवेश किसे कहते हैं, पहले ये बात आती है। तो इलेक्ट्रिक चार्ज होता क्या है, तो आवेश किसी भी पदार्थ का वह गुण है जिसके कारण जो होता है पदार्थ में विद्युत चुंबकीय अथवा विद्युत एवं चुंबकीय प्रभाव उत्पन्न अथवा महसूस किए जाते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, क्या कहते हैं, विद्युत आवेश एक कहते हैं, ठीक है ना, विद्युत आवेश कहते हैं। किसी भी वस्तु में इलेक्ट्रॉन की अधिकता या कमी होना, ठीक है ना, आवेश को प्रदर्शित करता है। क्या होता है, किसी भी वस्तु में इलेक्ट्रॉन की कमी या अधिकता होना क्या होता है, वैद्युत सॉरी क्या होता है, आवेश को प्रदर्शित करता है। ये बातें समझ में आएगी। ये स्टार पॉइंट है। किसी भी इलेक् किसी भी वस्तु में इलेक्ट्रॉन की अधिकता या कमी होना क्या होता है, आवेश को दर्शाता है। चलिए इसकी हम आवेश की इलेक्ट्रिक चार्ज, इलेक्ट्रिक चार्ज हमने अभी आपको बताया, ठीक है, इसमें हमने क्या बताया, आवेश, ठीक है ना, आवेश यानी कि चार्ज हमने बताया आपको कि चार्ज होता क्या है, वैद्युत आवेश होता क्या है, ठीक है ना। तो इसका हम एसआई मात्रक की बात करेंगे, वैद्युत आवेश की एसआई मात्रक की बात करेंगे। एसआई मात्रक इसका क्या होता है, एसआई मात्रक इसका क्या होता है, तो जो होता है वैद्युत आवेश का फार्मूला आप जानते होंगे कि Q is equal to I T होता है। तो आवेश इज इक्वल टू क्या होता है यहाँ पे, आवेश इज इक्वल टू धारा, वैद्युत धारा इंटू समय। क्या बोलेंगे, यहाँ पर लिख दे रहा हूं, वैद्युत धारा इंटू समय। तो जो होगा एसआई मात्रक होगा इलेक्ट्रिक चार्ज का जो होगा आपका क्या होगा, एम्पियर इंटू सेकेंड। वैद्युत धारा का मात्रक क्या होता है, एम्पियर होता है, और समय का मात्रक क्या होता है, सेकेंड होता है। तो हम यहाँ पर लिखेंगे एम्पियर इंटू सेकेंड। बातें समझ में आ रही है? एसआई मात्रक इलेक्ट्रिक चार्ज का जो होता है एम्पियर इंटू सेकेंड होता है। अब देखिए आवेश का अगर हम एक्सपेरिमेंटल जो मात्रक हम देखें, आवेश का प्रायोगिक मात्रक जो होता है आपका एम्पियर इंटू घंटा होता है। आवेश का प्रायोगिक मात्रक जो होता है आपका एम्पियर इंटू घंटा होता है, इज इक्वल टू छत्तीस सौ कुलाम हो जाता है। और फैराडे की बात करें यानी कि एक फैराडे जो होता है इज इक्वल टू छियानवे हज़ार पाँच सौ कुलाम के बराबर होता है। एक फैराडे, एक फैराडे इज इक्वल टू छियानवे हज़ार पाँच सौ कुलाम, ठीक है, ये भी नोट कर लेंगे। अब देखिए हम यहाँ पर बात करेंगे कि जो एक प्रकार के एक, एक मिलिकन है, ठीक है ना, मिलिकन एक वैज्ञानिक है, उसने क्या करा कि हाईएस्ट कॉमन फैक्टर यानी कि एचसीएफ के द्वारा आवेश को, आवेश का क्वांटा खोजा, ठीक है ना, और इसका मान इलेक्ट्रॉन के आवेश के मान के बराबर बताया। मिलिकन एक वैज्ञानिक है जो एचसीएफ यानी कि हाईएस्ट कॉमन फैक्टर द्वारा आवेश का क्वांटा का सिद्धांत खोजा और इसका मान इलेक्ट्रॉन के आवेश के बराबर बताया, ठीक है ना, इलेक्ट्रॉन का आवेश के बराबर बताया। ये बात आप समझ गए होंगे। चलिए अब हम आवेश के विशिष्ट गुण के बारे में हम बात कर लेते हैं। स्पेसिफिक प्रॉपर्टीज ऑफ क्या बोलेंगे, charge, specific properties of charge, आवेश के विशिष्ट गुण। आवेश में क्या-क्या गुण होता है मैं उसके बारे में अब बात कर लूँगा। आवेश के विशिष्ट गुण, ठीक है, आवेश का विशिष्ट गुण होता है। आवेश क्या है? आवेश एक जो होता है अदिश राशि है। अदिश और सदिश आप लोग पढ़े होंगे क्लास इलेवेंथ में, ठीक है। तो आवेश जो होती है एक अदिश राशि है। फर्स्ट पॉइंट जो है आपका, आवेश जो होती है एक अदिश राशि है। आवेश एक अदिश राशि है, फर्स्ट पॉइंट। इसमें यह इलेक्ट्रॉन की कमी या अधिकता को ही प्रदर्शित करता है। ये क्या करता है? इलेक्ट्रॉन की कमी या अधिकता को ही प्रदर्शित करता है। यह जो है इलेक्ट्रॉन की कमी या अधिकता को ही अधिकता को ही प्रदर्शित करता है। ठीक है, चलिए सेकेंड पॉइंट आपका, आवेश का जो होता है स्थानांतरण किया जा सकता है, ट्रांसफॉर्मेशन किया जाता है, आवेश का स्थानांतरण किया जा सकता है। सेकेंड जो है आपका, आवेश का स्थानांतरण किया जा सकता है। कैसे किया जा सकता है? यदि एक आवेशित वस्तु को अनावेशित वस्तु के पास के या फिर अनावेशित वस्तु के संपर्क में लाया जाता है तो जो अनावेशित जो वस्तु है वो आवेशित वस्तु के पास आने से वो भी अनावेशित वस्तु आवेशित हो जाती है। ठीक है ना। इस प्रकार से हम क्या करते हैं, आवेश का स्थानांतरण हम करते हैं। अब चलिए थर्ड पॉइंट का इसका हम आपको बताते हैं। आवेश हमेशा द्रव्यमान के साथ संबंध होता है। आवेश का जो होता है हमेशा जो होता है द्रव्यमान के साथ संबंध होता है। आवेश हमेशा द्रव्यमान के साथ संबंध होता है। ठीक है, ये आप इतना नोट कर लीजिए। हम्म, चलिए मिटाता हूँ।
चलिए देखिए, मैंने लास्ट इसमें पॉइंट क्या बताया था कि आवेश जो होता है हमेशा द्रव्यमान के साथ संबंध होता है। कैसे होता है? तो द्रव्यमान के बिना जो होता है आवेश का कोई अस्तित्व नहीं होता है, जबकि द्रव्यमान जो होता है आवेश के बिना संभव है। द्रव्यमान क्या हो होगा? आवेश के बिना संभव होगा, लेकिन द्रव्यमान के बिना आवेश का कोई अस्तित्व नहीं होगा। ठीक है, आवेश का होना यह सिद्ध करता है कि वहां द्रव्यमान है। क्या बोलेंगे? आवेश का होना यह सिद्ध करता है कि वहां द्रव्यमान है। अब देखिए, किसी वस्तु को आवेशित करते समय उसका द्रव्यमान परिवर्तित होता है। किसी वस्तु को आवेशित करते समय उसका द्रव्यमान परिवर्तित होता है। जब वस्तु को धनावेशित करते हैं तो उसका द्रव्यमान क्या होता है? घटता है। यह भी स्टार पॉइंट है। जब वस्तु को आवेश धनावेशित करते हैं तो उसका द्रव्यमान क्या होता है? घटता है। और जब वस्तु को ऋणावेशित करते हैं तो उसका द्रव्यमान क्या होता है? बढ़ता है। हमारी बातों पर ध्यान दीजिएगा आप लोग, ठीक है। अब हम आवेश का क्वांटीकरण का सिद्धांत हम पढ़ेंगे। आवेश का क्वांटीकरण सिद्धांत, आवेश का क्वांटीकरण सिद्धांत। इस सिद्धांत के अनुसार क्या होता है भैया? इस सिद्धांत के अनुसार जो होता है, आवेश जो होता है पूर्ण गुणज के यानी कि ई के पूर्ण गुणज के रूप में होता है, वन टू थ्री फोर, जबकि ये भिन्नात्मक रूप में आवेश नहीं होता है। यही बोलता है विद्युत आवेश का क्वांटीकरण वह गुण होता है, आप वैसे लिखेंगे कि विद्युत आवेश का क्वांटीकरण वह गुण होता है जिसके कारण सभी मुक्त आवेश आवेश की मूल इकाई ई के पूर्ण गुणज होता है। क्या होता है? पूर्ण गुणज होता है। किसी पिंड का आवेश Q निम्न प्रकार दिया जा सकता है। Q जो होता है एन ई के बराबर होता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर n क्या है, n बराबर जो है धनात्मक या ऋणात्मक पूर्णांक है, धनात्मक या ऋणात्मक पूर्णांक है, ठीक है। चलिए अब इलेक्ट्रॉन की आवेश जो होता है प्रकृति में उपस्थित सबसे छोटा आवेश होता है। इलेक्ट्रॉन का आवेश प्रकृति में उपस्थित सबसे छोटा आवेश होता है। ये बातें आप समझ गए होंगे। चलिए अब देखिए प्रोटॉन का जो आवेश होता है, प्रोटॉन का आवेश प्रोटॉन का आवेश बराबर माइनस इलेक्ट्रॉन का आवेश, माइनस इलेक्ट्रॉन का आवेश बराबर इसका वैल्यू क्या होता है 1.6 point six into ten to the power minus nineteen क्या होता है, कूलाम होता है। सी मतलब कूलाम, ठीक है ना। जो प्रोटॉन का आवेश होता है वही माइनस लगा के इलेक्ट्रॉन का आवेश होता है और इसका वैल्यू होता है 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb. अब हम बात करेंगे आवेश संरक्षण का नियम। आवेश संरक्षण का नियम, आवेश संरक्षण का नियम, आवेश संरक्षण का नियम क्या कहता है? आवेश संरक्षण का नियम ये कहता है किसी विलगित निकाय में समय के सापेक्ष कुल आवेश में परिवर्तित नहीं किया जा सकता है। कुल जो आवेश होता है उसमें परिवर्तित नहीं किया जा सकता है, जबकि पृथक पृथक आवेश को परिवर्तित किया जा सकता है। क्या बोलेंगे? जबकि पृथक पृथक आवेश को परिवर्तित किया जा सकता है। किसी विलगित निकाय में कुल आवेश को परिवर्तित नहीं किया जा सकता है, लेकिन अगर पृथक पृथक आवेश को हम परिवर्तित कर सकते हैं, अर्थात न, न तो आवेश को उत्पन्न किया जा सकता है और न ही नष्ट किया जा सकता है। ठीक है, आवेश संरक्षण का नियम का सभी प्रकार के रासायनिक तथा, ठीक है ना, नाभिकीय अभिक्रियाओं में पालन होता है। ठीक है, आवेश, आवेश संरक्षण के नियम का सभी प्रकार के रासायनिक तथा नाभिकीय अभिक्रियाओं में पालन होता है। इस नियम का जो होता है, इस नियम, ये जो नियम बनाया गया, इस नियम का अभी तक एक्सेप्शन नहीं हुआ है, अभी तक, अभी तक कोई भी अपवाद नहीं है। क्या बोलेंगे? आवेश संरक्षण का नियम। इस नियम के अनुसार आवेश न तो उत्पन्न किया जा सकता है और न ही नष्ट किया जा सकता है। ठीक है, ये सब कोचिंग में बताया जाता है। लेकिन हम क्या लिखेंगे? किसी विलगित निकाय, किसी विलगित निकाय में समय के सापेक्ष कुल आवेश को परिवर्तित नहीं किया जा सकता है। हम ये लिखेंगे, क्या लिखेंगे? किसी विलगित निकाय में समय के सापेक्ष कुल आवेश को परिवर्तित नहीं किया जा सकता है, किंतु अलग अलग आवेश को परिवर्तित किया जा सकता है। ठीक है ना, अर्थात न तो आवेश को उत्पन्न किया जा सकता है और न ही नष्ट किया जा सकता है, जिसे हम क्या कहते हैं? आवेश संरक्षण का नियम कहते हैं। हम ऐसा लिखेंगे। बातें समझ में आ गई होगी। आवेश जो होता है वह निरपेक्ष राशि होता है। आवेश जो होता है वह निरपेक्ष राशि होता है। इसका मतलब क्या होता है? आवेश जो होता है निर्देश तंत्र पर निर्भर नहीं करता है, अर्थात आवेशित वस्तु का वेग बदलने पर भी इसका आवेश अपरिवर्तित रहता है, ठीक है ना। आवेश जो होता है निर्देश तंत्र पर निर्भर नहीं करता है, अर्थात आवेश का, आवेश को आवेशित वस्तु का वेग बदलने पर भी, ठीक है ना, आवेशित वस्तु का वेग बदलने पर भी उसका आवेश अपरिवर्तित रहता है। ये बातें समझ गए। चलिए अब हम बात करेंगे आकर्षण अथवा प्रतिकर्षण। आवेश में आकर्षण अथवा प्रतिकर्षण कैसे होता है। तो समान प्रकार के जो आवेश होते हैं वो एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं और ठीक है ना, समान प्रकार के आवेश एक दूसरे को, को क्या करते हैं, प्रतिकर्षित करते हैं। मान लो ये प्लस आवेश है और ये भी प्लस आवेश है, तो एक दूसरे को रिपेल करेंगे यानी कि प्रतिकर्षित करेंगे, ठीक है, एक दूसरे को प्रतिकर्षित करेंगे, ठीक है। और यदि विपरीत प्रकार के आवेश होंगे तो एक दूसरे को ये क्या करेंगे, ये लिख होगा प्रतिकर्षित, ठीक है ना। समान प्रकार के आवेश एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं और विपरीत प्रकार के आवेश जो होते हैं एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। ये है आपका आकर्षण प्रतिकर्षण, आवेश में आकर्षण अथवा प्रतिकर्षण। बातें समझ में आ गई। अब चलिए हम बात करेंगे आवेश करने आवेशन करने की विधियाँ। आवेशन करने की कितनी विधियाँ हैं, ठीक है ना, मेथड्स ऑफ चार्जिंग। एक तो हम करेंगे घर्षण विधि द्वारा, फ्रिक्शन करेंगे, ठीक है ना। जब हम वस्तु को, जब हम एक वस्तु को दूसरी वस्तु के साथ क्या करते हैं, रगड़ते हैं, तो इलेक्ट्रॉन का स्थानांतरण एक वस्तु से दूसरे वस्तु में होता है, जिसे हम क्या कहते हैं कि ये हो गई घर्षण के द्वारा आवेश का स्थानांतरण हो जाता है, ठीक है ना। अब एक आता है इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन द्वारा भी हम आवेश का स्थानांतरण करेंगे। चलिए पहले हम इसे मिटा लेते हैं और इसके बाद आपको आगे पढ़ाता हूँ। तो स्थित वैद्युत प्रेरण क्या होता है, इलेक्ट्रिक इंडक्शन क्या होता है। यदि एक आवेशित वस्तु को उदासीन धात्विक वस्तु के पास लाया जाए तो आवेशित वस्तु जो होती है उदासीन वस्तु के विपरीत आवेश को आकर्षित करती है, जो होती है उदासीन वस्तु के विपरीत आवेश को क्या करती है, आकर्षित करती है और समान आवेश को प्रतिकर्षित करती है। परिणाम स्वरूप जो होता है उदासीन वस्तु की सतह ऋणावेशित और दूसरी सतह धनावेशित हो जाती है। यह जो होता है स्थिर वैद्युत प्रेरण कहलाता है। क्या बोलेंगे स्थिर वैद्युत प्रेरण में, इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन में, यदि एक आवेशित वस्तु को एक अनावेशित वस्तु के पास लाया जाए तो आवेशित वस्तु ये यदि सॉरी यदि एक आवेशित वस्तु को क्या बोलेंगे, यदि एक आवेशित वस्तु को एक उदासीन वस्तु के पास लाया जाए तो आवेशित वस्तु उदासीन वस्तु के विपरीत आवेश को आकर्षित करता है और समान और समान आवेश को प्रतिकर्षित कर देगा। चलिए हम आपको बताते हैं। मान लीजिए ये आपका उदासीन जो है आपका धात्विक वस्तु है, उदासीन ये धात्विक वस्तु है। इसके पास हम क्या ले, लेकर के आ रहे हैं, एक आवेशित वस्तु को लेकर आ रहे हैं। यहाँ पर मान के चलिए कि यहाँ पर प्लस चार्ज है, इसको हम इसके पास लाए तो यहाँ पर जो होगा ये इस पर अपने आप एक आवेश माइनस चार्ज उत्पन्न हो जाएगा और इसको आकर्षित करेगा, और इसके ठीक विपरीत इतने ही डिस्टेंस पे प्लस चार्ज इधर की तरफ होगा, विपरीत में प्लस चार्ज, आधे में, आधे पृष्ठ में ये प्लस चार्ज होगा। बातें समझ में आ रही है? ये ना कि ये पूरा माइनस चार्ज हो जाए, ठीक है, यानी कि प्लस चार्ज को ये रिपेल किया तो ये इधर की तरफ हो गया और माइनस चार्ज को इधर आकर्षित किया तो अपने तरफ खींच लिया। बातें समझ में आ रही है? चलिए अब हम इस वस्तु को देखिए, यहाँ पर ये है आवेशित वस्तु को अनावेशित वस्तु के पास लाने पर ये स्थिति उत्पन्न हो रही है। ये है आपका आवेशित वस्तु, आवेशित वस्तु को अनावेशित वस्तु के पास लाने पर, ठीक है ना, ये अनावेशित वस्तु थी, इसके पास लाया गया तो ये स्थिति उत्पन्न होती है। अब हम इसको एक और तरीके से कर सकते हैं, कैसे? तो अनावेशित वस्तु को, अनावेशित वस्तु को भूसंपर्कित करके भी हम क्या कर सकते हैं, आवेशन की विधि, आवेशक, आवेशित कर सकते हैं। भू संपर्कित मतलब भू संपर्क करके भी हम क्या करेंगे, अनावेशित वस्तु को आवेशित कर सकते हैं। देखिए हम कैसे करते हैं। अनावेशित वस्तु को भू संपर्कित करने पर, भू संपर्कित करने पर, चलिए यहाँ पर हम क्या करेंगे, ये है आपका अनावेशित वस्तु, इसको हम भू संपर्कित कर दिए, भू संपर्कित का ये चिन्ह बनता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर जो हो रहा है, आवेशित वस्तु को हम पास ले आए, ठीक है, पास ले इस पर प्लस चार्ज है, ठीक है, तो ये माइनस चार्ज इधर हो जाएगा और इसके ठीक विपरीत प्लस चार्ज इधर हो जाएगा।
ऐसे भी हम कर सकते हैं। तीसरी बात एक आपकी आती है, अनावेशित वस्तु को भूमि से पृथक करने पर ये स्थिति आपकी उत्पन्न हो जाएगी। देखिए, अनावेशित वस्तु को अनावेशित वस्तु को भूमि से पृथक करने पर कैसे क्या होगा मैं आपको दिखा रहा हूं। ये है आपका आवेशित वस्तु प्लस चार्ज इस पे, और भूमि से जैसे ही हम पृथक करेंगे इस पर ये जो होगा ये सिर्फ माइनस चार्ज ही बच जाएगा, प्लस चार्ज इधर की तरफ वो नहीं रहेगा। ठीक है, अब चलिए हम आवेशित वस्तु को हटाने पर, आवेशित वस्तु को अगर हटा देते हैं, ये आवेशित वस्तु है आपकी, इसको अगर हटा देते हैं तो क्या होता है? आवेशित वस्तु को हटाने पर, ये सारी चीज़ कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। आवेशित वस्तु को हटाने पर क्या होगा? आवेशित वस्तु को जैसे ही हम हटाएंगे तो उदासीन जो धात्विक वस्तु है इस पर सिर्फ अब माइनस चार्ज चारों तरफ फैल जाएगा। बातें समझ में आ रही है? चलिए अब हम प्रेरण से संबंधित कुछ मुख्य तथ्य जो होता है वो हम आपको बता रहे हैं कि प्रेरित करने वाली वस्तु न तो आवेश प्राप्त करती है और न ही खोती है। जो प्रेरित करने वाली वस्तु होती है वो न तो आवेश प्राप्त करती है और न ही खोती है। प्रेरित आवेश की प्रकृति जो होती है सदैव प्रेरित करने वाले आवेश से विपरीत होती है। क्या बोला हमने? प्रेरित आवेश की जो प्रकृति प्रकृति होती है सदैव प्रेरित करने वाले आवेश के विपरीत होती है। ये प्लस है तो ये माइनस है। बातें समझ में आ रही है? चलिए, प्रेरित केवल वस्तु में संभव है, कणों में नहीं। वस्तु जो होना चाहिए वो चालक भी हो सकता है और अचालक भी हो सकता है। बातें समझ में आ रही है? अब हम पढ़ेंगे चालन, कंडक्शन थोड़ा सा जान लेते हैं। इसके बाद हम कूलाम का नियम पढ़ेंगे। ठीक है, तो कंडक्शन के बारे में हम पहले जान लेते हैं। चलिए, कंडक्शन क्या होता है? चालन, कंडक्शन।
ठीक है ना। चालन क्या होता है? जब दो वस्तुओं को संपर्कित करने पर आवेश स्थानांतरण की प्रक्रिया जो होती है वो चालन कहते कहलाती है। दो वस्तुओं को संपर्कित करने पर आवेश के स्थानांतरण की जो प्रकृति होती है वह चालन कहलाती है। यदि एक वस्तु यानी कि आवेशित वस्तु को अनावेशित वस्तु के पास लिए ले आया जाए तो अनावेशित वस्तु जो होती है आवेशित वस्तु के कारण वो भी आवेशित हो जाती है, अनावेशित वस्तु भी आवेशित हो जाती है। ये किसके कारण होती है? तो ये ट्रांसफॉर्मेशन स्थानांतरण के कारण होती है और ये जो होती है स्थानांतरण के कारण होती है, ये आपको पता है। आवेशित वस्तु में कुछ आवेश की कमी होती है, आवेशित जो वस्तु में होती है वो कुछ आवेश की कमी होती है। यह कमी अनावेशित वस्तु द्वारा प्राप्त किए गए आवेश के तुल्य होती है। यह जो कमी होती है वह अनावेशित वस्तु द्वारा प्राप्त की गई आवेश के जो होता है बराबर होता है। ये बातें समझ में गए। अनावेशित वस्तु द्वारा प्राप्त किया आवेश जो होता है अनावेशित वस्तु के प्रारंभिक आवेश से सदैव कम होता है। आवेशित वस्तु के प्रारंभिक आवेश से सदैव कम होता है। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही, और मैं अगले लेक्चर में आपको कूलाम के नियम और इसके आगे की प्रक्रिया जारी करूंगा, ठीक है, क्योंकि आज फर्स्ट लेक्चर है। आज बस इतना ही। मैं आपको बताने आया था कि आज से मैं Physics class12 के लिए शुरू कर रहा हूँ, ठीक है। इसमें आपका न्यूमेरिकल पार्ट भी होगा, ऑब्जेक्टिव पार्ट भी होगा, न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी कराऊंगा, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी कराऊंगा, हर एक चीज़ कराऊंगा, ठीक है। तो आप अपने दोस्तों को बता दीजिए कि इस चैनल पे जो है Physics class12 की शुरू हो चुकी है। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।